दोस्तों, पशु को लीवर से संबंधित यदि समस्या हो जाती है तो उसके लिए हम अपने घर पर ही रहकर liver tonic बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। आज की वीडियो में आपको दो चीज़ें ऐसी बताऊंगा जो आपके घर पर ही मिल जाएंगी और पशु की लीवर से संबंधित कोई भी समस्या है उसको हम ठीक कर सकते हैं। लीवर की समस्या पशु को क्या होती है कि उसको खाया हुआ हजम नहीं होना, थोड़ा थोड़ा करके खाना, बार बार खाना, उसके गोबर में अपच जैसी समस्या दिखाई देना, यानी जो फीड दाना हम डालते हैं वह साबुत मात्रा में निकलना या गोबर में लंबे लंबे तिनके से निकलना, इस तरह की समस्याएं यदि पशु के साथ हैं, वह खुलकर खा पी नहीं रहा तो उस समस्या को हम लीवर से संबंधित समस्या में गिनेंगे। तो लीवर से संबंधित समस्या को ठीक करने के लिए हम तीन चीज़ें लेंगे। वो कौन कौन सी चीज़ें हैं उनको आप नोट कर लें, बड़ी आसानी से आपके घर पर ही मिल जाएंगी। कितने समय देनी है, किस पशु को देनी है और किसको नहीं देनी है। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं farming Guru ji YouTube channel और मैं हूं आपका दोस्त सुरजीत सिंह। दोस्तों सबसे पहले बात आती है कि पशु को यदि लीवर से संबंधित समस्या हो जाती है तो वह खाना पीना सही से नहीं खाता और पशु खुलकर खाता नहीं है और उसे खुलकर पूरा हजम नहीं होता है, तो निश्चित ही दूध देने वाला पशु है तो उसका दूध की मात्रा घट जाती है। तो इसके लिए जो चीज़ हमें चाहिए, आजकल मैं इसी टॉपिक के ऊपर बता रहा हूँ, बड़ी खास चीज़ है, उसको आप नोट कर लें। हमें एक लेनी है प्याज, जिसको ओनियन बोलते हैं, क्षेत्रीय भाषा में इसको कांदा भी बोलते हैं, साइड में आप चित्र भी देखेंगे। एक प्याज, उसकी क्वांटिटी की यदि हम बात करें तो पाँच या सात दस ग्राम नीचे ऊपर हो जाए कोई बात नहीं, एक प्याज हम लेंगे। प्याज दो तरह की आती है, लाल प्याज और सफ़ेद प्याज। इसके लिए हमें सफ़ेद प्याज चाहिए। इस प्याज को हम अच्छी तरह से कूट लेंगे, खूब बारीक कूट लेंगे और कूटने के बाद इसमें हमें दूसरी जो चीज़ चाहिए, दूसरी चीज़ चाहिए हमें हल्दी, दो चम्मच हल्दी चाहिए जो हम अपने घर में सब्जी में डालकर खाते हैं। उस हल्दी की हमें दो चम्मच चाहिए। ये दो चम्मच हल्दी हम इसमें मिला लेंगे, जो प्याज हमने कूटी थी उसके अंदर इसको मिला लेंगे। और उसके बाद चाहिए हमें पचास से साठ ग्राम गुड़। गुड़, हल्दी और प्याज, इन तीनों चीज़ों को खूब बारीक कूट पीट कर हम अपने पशु को खिला देंगे। यह एक समय की एक खुराक है। यह खुराक हमें किस समय देना चाहिए? यदि हम सुबह देते हैं तो जो पशु खा पी कर बैठ जाए तो उस समय अपने पशु को देनी चाहिए, और यदि शाम के समय देते हैं तो पशु को खा पी कर जब बैठ जाए उस समय अपने पशु को देनी चाहिए। अब बात आती है कि यह हमें कितने दिन तक देनी है। दोस्तों यह हमें पाँच से छः दिन लगातार अपने पशु को देनी है। अब किस पशु को नहीं देनी चाहिए, मैंने यह बात भी की थी दोस्तों। यदि पशु गाभिन है तो उस अवस्था में हमें लगातार पाँच छः दिन तक प्याज का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्याज पशु को हीट में लाने का भी काम करती है तो दूसरी तरह की समस्या खड़ी हो सकती है। तो इसलिए प्याज यदि गाभिन पशु को हमें देनी हो तो liver tonic, यही liver tonic यदि गाभिन पशु को देना हो तो एक से दो दिन दें, उससे ज़्यादा नहीं दें। और यदि पशु गाभिन नहीं है तो पाँच से छः दिन लगातार अपने पशु को दें। अब कई लोग पूछते हैं कि क्या यह बच्चों के लिए भी काम करेगा? जी, यदि बच्चों ने खाना शुरू कर दिया है, वह खाता पीता है तो फिर उसके लिए यह काम करेगा। आधी इसकी मात्रा हम कर लेंगे और बच्चे के शरीर वजन के हिसाब से इसकी मात्रा घटा लेंगे। और यदि बच्चा भी दूध पीता है और तब यह समस्या हो गई कि पतले दस्त कर रहा है, गोबर कर नहीं कर रहा है, तो उस समय इस दवा को हम नहीं देंगे, उस समय के लिए कोई और दवा है। तो दोस्तों इस प्रकार liver tonic इन तीन चीज़ों का उपयोग करके हम अपने घर पर ही बना सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो से संबंधित कोई भी आपका सुझाव है, कोई भी आपका सवाल है तो नीचे कमेंट करें। लाइक वीडियो के लिए बनता ही है। अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।